नमस्कार दोस्तों, ocn network में आपका स्वागत है। मैं हूं omkar chaudhary. शीतकालीन सत्र एक दिन पहले ही समाप्त घोषित कर दिया गया। 23 दिसंबर तक ये सत्र चलना था, जो 29 नवंबर को शुरू हुआ था। हालांकि सरकार कोई भी हो, चाहे मोदी की हो, भारतीय जनता पार्टी की हो, या कांग्रेस के नेतृत्व में हो, या तीसरे मोर्चे के नेतृत्व में कोई सरकार हो, वो अपना विधायी कामकाज तो किसी तरीके से निपटा लेती है, लेकिन इस देश में, इतने बड़े देश में, अलग अलग राज्यों में, अलग अलग समूहों के, अलग अलग सेक्टरों के इतने सारे मसले होते हैं जिन पर देश की संसद में एक ठीक तरीके से खुले मन से बहस होनी चाहिए, सुझाव आने चाहिए। और ऐसे बहुत सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं, लोकसभा में भी, राज्यसभा में भी, जो तैयारी करके आना चाहते हैं, अलग अलग मुद्दों पर बोलना चाहते हैं, अलग अलग क्षेत्र की जो समस्याएं हैं जो देश की प्रगति में बाधक बनी हुई हैं, उन पर अपने विचार रखना चाहते हैं लोकतंत्र के इस सबसे बड़े मंदिर में। लेकिन हो क्या रहा है? 2014 के बाद से आपने कभी देखा है कि पार्लियामेंट के किसी भी सेशन को ठीक तरीके से चलने दिया गया हो, सुचारू रूप से शांति से मसलों पर चर्चा हुई हो, आमने सामने बहस की गई हो, किसी नतीजे पर पहुंचने का प्रयास किया गया हो? हमने तो यही देखा है कि किसी एक मुद्दे की पूंछ पकड़ी जाती है और जब चाहे ग्रीष्मकालीन हो, चाहे मानसून सत्र हो, चाहे शीतकालीन सत्र हो, बजट सत्र हो, उसके शुरू के 8-10 दिन, कभी कभी तो 2 सप्ताह पूरी तरीके से वॉश आउट कर दिए जाते हैं, बर्बाद कर दिए जाते हैं। पार्लियामेंट को चलने ही नहीं दिया जाता है। रोज़ाना पार्लियामेंट जैसे शुरू होती है, हंगामे शुरू हो जाते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट जो है वो वेल में आ जाते हैं, कागज़ फाड़ करके फेंकने शुरू कर देते हैं और एक अजीबोगरीब तरीके का वातावरण क्रिएट कर दिया जाता है। अगर स्पीकर लोकसभा को चलाना भी चाहें या अगर राज्यसभा को सभापति या उपसभापति चलाना भी चाहें और जो बिजनेस है उस पर आना चाहें, तो उनको नहीं आने दिया जाता है। और मैं नाम लेकर के ये कहना चाहता हूँ कि कुछ पार्टियाँ हैं जो पार्लियामेंट को लगातार बाधित कर रही हैं और उसको चलने नहीं दे रही हैं, ट्रैक पर नहीं आने दे रही हैं। और इन राजनीतिक दलों के नेताओं ने पार्लियामेंट को ही राजनीति का अखाड़ा बना करके रख दिया है। आमतौर पर तो धरने, प्रदर्शन, हो हल्ले, नारेबाजी, ये भाषणबाजी, ये सब या तो नुक्कड़ पर होते हैं, सड़कों पर होते हैं, या किसी मैदान में आप जनसभा कर लीजिए, वहाँ जितना आपको सरकार को कोसना है आप कोस लीजिए, लेकिन कम से कम पार्लियामेंट को तो बख्श दीजिए। जो पार्लियामेंट कानून बनाने के लिए है, विधेयकों पर बहस करने के लिए है, और जहां समस्याओं पर चर्चा होनी चाहिए उस पार्लियामेंट को, और अब तो हम देख रहे हैं कि विधानसभाओं को भी पूरी तरीके से सियासी अखाड़े में तब्दील कर दिया गया है। लेकिन कुछ दल हैं जिनका मैं नाम लेना चाहूँगा, इनमें कांग्रेस है, इनमें तृणमूल कांग्रेस है, इनमें वामपंथी दल हैं, और इनमें कभी कभी शिवसेना को भी हम भागीदार के रूप में देखते हैं, और कभी कभी हम जो आम आदमी पार्टी है उनके लोगों को भी देखते हैं जो पार्लियामेंट को नहीं चलने दे रहे हैं। पिछले सत्र में, उससे भी पिछले सत्र में क्या हाल देखा था हमने राज्यसभा में। राज्यसभा जिसको हम उच्च सदन बोलते हैं, उच्च सदन में कुछ साल पहले तक अलग अलग सेक्टर की बिल्कुल क्रीम आती थी, और लोकसभा में चाहे जो हंगामा हो रहा हो, चाहे वॉकआउट हो रहे हों, स्थगन प्रस्ताव लाए जा रहे हों, उन पर हंगामा हो रहा हो, पर राज्यसभा में कम से कम हम लोग ये नोटिस करते थे कि वहाँ संजीदा बहसें हो रही हैं। लेकिन अब ऐसा नहीं है। लोकसभा से ज़्यादा हंगामे, लोकसभा से ज़्यादा बाधाएं राज्यसभा में हम देख रहे हैं। और इसकी भी वजह है। इसकी वजह ये है कि जो अलग अलग पॉलिटिकल पार्टी के लीडर लोकसभा में जीत करके नहीं पहुंचते हैं, वो राजनीतिक दल ऐसे अपने नेताओं को राज्यसभा में ले आए हैं। और अलग अलग सेक्टर को प्रतिनिधित्व देने के बजाय जब पॉलिटिकल पार्टियों के जो परंपरागत नेता हैं वो राज्यसभा में पहुंच जाएंगे, तो फिर जो उनकी लीडरशिप चाहती है वो वैसा ही प्रदर्शन राज्यसभा में भी करेंगे। उनके लिए लोकसभा और राज्यसभा में जैसे कोई फ़र्क ही नहीं रह गया है।
इस सत्र में, शीतकालीन सत्र में, जो पिछले सत्र में यानी मानसून सत्र में हंगामा हुआ था राज्यसभा में, और जिसके लिए सभापति और उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अलग अलग दलों के 12 मेंबर को जिम्मेदार माना अनुशासनहीनता के लिए, संसद की गरिमा को, चेयर की गरिमा को घटाने के लिए, उनको इस पूरे सत्र के लिए सस्पेंड करने के आदेश जारी किए थे। और इनमें अकेले कांग्रेस पार्टी के ही 6 सांसद थे, फूलो देवी नेताम, छाया वर्मा, रिपुन बोरा, राजमणि पटेल, सैयद नासिर हुसैन, अखिलेश प्रसाद सिंह। ममता बनर्जी की जो टीएमसी पार्टी है उससे डोला सेन थी और शांति क्षेत्री थी, उनको सस्पेंड किया गया था। इसके अलावा शिवसेना से प्रियंका चतुर्वेदी और अनिल देसाई शामिल थे और सीपीएम के एलाराम करीम और सीपीआई के बिनॉय विश्वम जो हैं उनको सस्पेंड किया गया था। चलिए, सस्पेंड कर दिया गया, सज़ा दे दी गई ताकि आगे से पार्लियामेंट को सुचारू रूप से चलने दिया जाए। लेकिन इस पर क्या हुआ? इस पर हालत ये कर दी गई कि रोज़ाना दोनों सदनों में, केवल राज्यसभा में नहीं लोकसभा में भी संसद की कार्रवाई को नहीं चलने दिया गया कि पहले इन 12 मेंबर को जो सस्पेंड किया गया है इस पर चर्चा कराइए। गांधी जी की प्रतिमा के सामने रोज़ाना धरने, प्रदर्शन, प्ले कार्ड रोज़ाना मीडिया में लहराए जाते थे। तो ये जो तरीका है विपक्ष का कि जब आपके पास कोई मुद्दा नहीं है तो आप किसी एक मुद्दे की पूंछ पकड़िए। मानसून सत्र में पेगासस था, 3 कृषि कानून थे और 3 कृषि कानून तो उससे पहले सत्र में, बजट सत्र में भी थे। तो लगातार आप कुछ मुद्दों को उछालें और सरकार के ये कहने के बावजूद कि हम इन पर चर्चा करने के लिए तैयार हैं, आप पार्लियामेंट को ही ना चलने दें, पार्लियामेंट को ही पंगु बना करके रख दें, तो आप कैसे लोकतंत्र को आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं? धींगा मस्ती। जिस सरकार को लोकसभा में, जिस पार्टी को लोकसभा में 303 सीटें आई हैं और पिछली लोकसभा में भी 282 सीटें अकेले भारतीय जनता पार्टी को मिली थी, उसे आप सरकार नहीं चलाने देंगे, उसको आप संसद नहीं चलाने देंगे, उसको आप कानून नहीं बनाने देंगे। और देश में ही नहीं विदेशों में भी आप क्या मैसेज भेज रहे हैं। इसी तरीके से राज्यसभा में भी इनकी ताकत लगातार कम होती जा रही है, भारतीय जनता पार्टी की ताकत बढ़ती जा रही है, क्योंकि राज्यों में ये लगातार हार रहे हैं, वहाँ भारतीय जनता पार्टी और दूसरे क्षेत्रीय दल जीत रहे हैं। तो क्या ये इस चीज़ से कोई सबक लेने को तैयार नहीं है कि इस देश की जनता इनके आचरण को देख करके, इनके व्यवहार को देख करके लगातार इनको रिजेक्ट करती जा रही है, इनको एक शिक्षा दे रही है, लेकिन ये शिक्षा लेने को तैयार नहीं है। बार बार वही गलतियां दोहराते जा रहे हैं। और शीतकालीन सत्र को भी एक तरीके से इन्होंने पूरा वॉश आउट किया है। हाँ, बीच बीच में सरकार ने ज़रूर कानून पास किए हैं और जो देश के लिए अलग अलग क्षेत्रों के लिए बहुत ज़रूरी थे, लेकिन ओवरऑल देखें तो जो एम वेंकैया नायडू ने आज टिप्पणी की है कि जितनी हमें उम्मीद थी उतना हम मानसून सत्र में कामकाज नहीं कर पाए, ये अपने आप में विपक्षी दलों पर एक बड़ी टिप्पणी है उनकी तरफ से। अभी के लिए इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये चैनल और इसके कंटेंट पसंद आ रहे हैं तो लाइक करें, कमेंट करें, वीडियो को शेयर भी करें। अभी तक अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें, साथ में लगे बेल आइकॉन को दबा दें ताकि आगे आने वाले वीडियो और उनके नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।